नमस्ते, प्राकृतिक सौंदर्य प्रेमियों, fact with Ai में आपका स्वागत है। आज हम एक ठंडी साहस का हिस्सा बन रहे हैं। arctic के एक सबसे प्रमुख निवासी Polar bear के रोचक जीवन का पर्दाफाश करने के लिए मैं आपका मेजबान आपका स्वागत करता हूँ। अगर आप नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब और बेल आइकॉन दबाएँ ताकि आप हमारे और भी रोचक वन्यजीव कंटेंट्स के लिए अपडेट रह सकें। arctic के सीमाओं का स्वामी Polar bear इस कठिन पर्यावस्था में उत्तम अस्तित्व का सच्चा मास्टर है। आइए उनके जीवन के रहस्यों में डूबते हैं। Polar bear, जो विशेष रूप से arctic क्षेत्र में पाए जाते हैं, विश्व के सबसे बड़े भूरे जानवरों में से एक हैं। Polar bear की ऊंचाई लगभग तीन मीटर से भी अधिक हो सकता है और उसका वजन एक टन तक पहुँच सकता है। Polar bear का जीवन काल लगभग 25 से 30 वर्ष हो सकता है। इन अद्भुत प्राणियों ने पृथ्वी के सबसे कठिन पर्यावस्था में जीवित रहने के लिए विकसित हुआ है। उनके इंसुलेटेड बालों से लेकर उनकी शक्तिशाली पैरों तक Polar bear के शारीरिक संरचना का प्रत्येक पहलू सर्वोत्तम रूप से ठंडे जंगल में बचाव के लिए बनाया गया है। Polar bear arctic जीवन के लिए पूरी तरह से योग्य हैं। उनके घने फर और वसा की परतों से जो उन्हें 40 डिग्री सेल्सियस तक गर्म रखते हैं। उनके बड़े पैर, जिनमें वेब्ड टोज होते हैं, उन्हें उत्कृष्ट तैराकी के लिए बनाते हैं, जिससे वे खाद्य की खोज में विशाल दूरी तय कर सकते हैं। Polar bear अद्वितीय शिकारी हैं। उनकी सूंघने की शक्ति उन्हें बहुत दूर से सील की गंध पहचान में मदद करती है और उनकी उत्कृष्ट तैराकी क्षमताएँ उन्हें समुद्री शिकारियों में भयंकर बनाती हैं। Polar bear का नाक अत्यंत संवेदनशील होता है, जिससे वह समुद्री बर्फ के नीचे सीलों की खोज कर सकता है। Polar bear का मुख्य आहार सील होता है, लेकिन यह फिश, व्हेल और अन्य सागरी जीवों को भी शिकार कर सकता है, खासकर जब सील उपलब्ध नहीं होती है। इसके लिए यह समुद्री बर्फ पर अपनी दूर दराज क्षमता और सुगंध इंगितकारी नाक का उपयोग करता है। Polar bear बड़े समुद्री क्षेत्रों में, विशेषकर arctic इलाकों में चरणीय सफर तय करते हैं। इन्हें अपने खोज के लिए समुद्री बर्फ क्षेत्रों में घूमना पड़ता है, जिसमें वे सीलों को शिकार कर सकते हैं। इन सफरों की लंबाई बहुत ही परिस्थितिकी होती है और इसे निर्धारित करना मुश्किल है। हालाँकि यह अनुमान किया जा सकता है कि Polar bear लाखों या भारी संख्या में किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकते हैं, जब वे अपने सील के शिकार के लिए बर्फीले क्षेत्रों में जाते हैं। Polar bear एक बहुत ताकतवर जीव है, जिसमें शक्ति, साहस और बल की अद्भुतता होती है।
इसका वजन और स्वरूप के कारण Polar bear arctic क्षेत्र में बर्फीले समुद्रों पर चलकर अपने शिकार की खोज करने में सक्षम है। पुरुष Polar bear का वजन सामान्यतः 900 किलोग्राम तक हो सकता है और इसमें उनकी शक्ति का महत्वपूर्ण स्रोत है। ये जीवन को अनुकूल बनाने के लिए अपनी शक्ति का सही उपयोग करते हैं, विशेषकर जब वे शिकार के लिए बर्फीले क्षेत्रों में जाते हैं। Polar bear बहुत अच्छे स्विमर होते हैं और वे लंबे समय तक समुद्री क्षेत्रों में स्विम कर सकते हैं। इनकी शिकार की तलाश और arctic प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के बीच चलने में इनकी शानदार क्षमता है। Polar bear द्वारा किए जा सकने वाले लंबे स्विमिंग की दूरी का निर्धारण करना कठिन है, क्योंकि यह विभिन्न परिस्थितियों, समुद्री बर्फ की घातकता और अन्य कारकों पर निर्भर करता है। लेकिन इसे कई सवेरे और संध्याकालों में दूसरे समुद्री क्षेत्रों के लिए जाने की तय करते हुए देखा गया है। Polar bear मां अपने बच्चों की देखभाल के लिए कई प्रकार के प्रवृत्तियों को साझा करती है, जिसे कि गोदी में रखना, शिकार करना और शिकार साझा करना, सुरक्षित स्थान प्रदान करना। खतरनाक स्थितियों से बचाव। इन प्रवृत्तियों के माध्यम से Polar bear मां अपने बच्चों को शिक्षा, सुरक्षा और शिकार साझा करने की शिक्षा देती है, जिससे उनकी जीवन कला बनी रहे। दुख है कि जलवायु परिवर्तन के कारण arctic तेजी से बदल रहा है। समुद्र बर्फ की कमी Polar bear के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा है, जिससे उनकी शिकार करने और खाना ढूंढने की क्षमता प्रभावित हो रही है। समुद्र बर्फ की हानि Polar bear के लिए एक गंभीर मुद्दा है। यह उनके शिकार और प्रजनन आचरण के लिए महत्वपूर्ण है। जलवायु परिवर्तन उनके पारिस्थितिकी में दुरुस्ती को प्रभावित कर रहा है, लेकिन आशा है कि Polar bear की जनसंख्या और उनके आवास की संरक्षण के लिए पहल हो रही है। ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग कार्यक्रमों से लेकर जलवायु परिवर्तन के बारे में जागरूकता बढ़ाने तक लोग मिलकर इन शानदार प्राणियों के अस्तित्व की सुनिश्चित करने के लिए काम कर रहे हैं। हमने आज Polar bear के जीवन के रहस्यमय संसार में एक सफर किया। इनकी सुंदरता और संपूर्णता ने हमें आश्चर्यचकित किया है। हम सबको याद रखना चाहिए कि हमारे द्वारा किए गए छोटे मोटे कदम भी arctic संसार के संरक्षण में महत्वपूर्ण योगदान कर सकते हैं। इस अनोखे संसार की रक्षा में हम सभी का सहयोग आवश्यक है। आशा है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अगर आप इस वीडियो पर नए हो तो कृपया लाइक और कमेंट्स करें और और भी रोमांचक वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना न भूलें। हम मिलेंगे अगले रोमांचक वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा और हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।